दोस्तों, इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं automatic wallpaper change setting kaise kare. अभी आप देख सकते हैं फिलहाल हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर ये वाला wallpaper है, फिर से ये वाला चेंज हो गया। और मैं जितना बार अपने मोबाइल फ़ोन को लॉक अनलॉक करूंगा ना, उतना बार हमारा wallpaper change होता है। कभी जो है रॉकेट वाला आ जाता है, कभी कुछ आ जाता है, कभी कुछ आ जाता है। अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर ये वाला सेटिंग करना चाहते हैं और अगर आपको पता नहीं है automatic wallpaper change setting kaise किया जाता है, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में batane wala hu। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर automatic wallpaper change setting करना चाहते हैं तो बस वीडियो को लाइक कर देना है आपको और चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है। और यह वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है, ठीक है। सेटिंग हर किसी के मोबाइल फ़ोन में होता है, आपको भी सेटिंग में आ जाना है। अब जैसे यहाँ पे आप सेटिंग में आ जाते हैं, आपको हल्का नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपको home screen, lock screen, wallpaper का सेटिंग देखने को मिल जाएगा, या फिर डायरेक्ट आपको lock screen का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, या फिर आपको यहाँ पे lock screen एंड मैगजीन का भी ऑप्शन देखने को मिल सकता है। यहाँ पे lock screen जहाँ कहीं भी देखने को मिले सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं आपको नीचे के साइड में आना है, ठीक है। नीचे के साइड में आने के बाद lock screen का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे हमारा ग्लेस है, आपको यहाँ पे कुछ और भी लिख करके आ सकता है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बटन है जो कि टर्न ऑन लिखा हुआ है। यहाँ पे हम इसको बंद कर देते हैं ना, तो ये वाला सेटिंग जो है हमारे मोबाइल फ़ोन से गायब हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला सेटिंग अभी आ रहा है, लेकिन यहाँ पे मैं जैसे इसको बंद कर दूंगा ना, ये वाला सेटिंग गायब हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने इसको जो है सिंपली कर दिया बंद, और यहाँ पे इसको बंद करने के बाद सिंपली मैंने टर्न ऑफ पे क्लिक कर दिया। अब मैं अपने मोबाइल फ़ोन को खोलूंगा ना तो यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा, wallpaper change नहीं होगा। तो सिंपली यही वाला सेटिंग को आपको ऑन करना होता है और ये वाला सेटिंग जैसे आप ऑन कर लेते हैं ना, आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर automatic wallpaper जो है वो चेंज होता रहता है। यहाँ पे सिंपली आपको ये वाला सेटिंग को ऑन कर देना है और जब आप इसको बंद करना चाहें तो सिंपली आप इसको यहाँ पर से बंद कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।